ऊठ्तरपर्देश में आने होले वक्त में चुनाव है तो चुनावी महौल मेक बड़ी ख़बर सामने आई है बड़ी ख़बर है BSP और मायवती को लेकर जिएँ एक बड़ा फैसला मायवती ने लिया है विढान सभा चुनाव को लेकर मायवती का ट्विट है यूपी विधान सवा की हम बात कर रहे है यूपी विधान सवा चुनाव को लेकर मायावती ने ट्वीट किया है कि किसी भी बाहु वली को हम टिकट नहीं देंगे ये मायावती का कहना है कि किसी भी भाववली को टिकट नहीं मिलेगा और मुखतार अंसारी का भी सिक्र किया गया है किसी माफिया को भी टिकट नहीं देंगे ये भी मायावती ने ट्वीट कर कहा है एक बड़ा अलान किया है इस बार मौसीट से मुखतार अंसारी को टिकट नहीं मिलेगी बिएसपी की ओर से और जो ट्वीट में लिखा गया है वो भी हम आपको बतादे विधानसवा चुनाव को लेकर मावेटी का एट्वीट है किसी भी बाववली को टिकट नहीं देंगे यह उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है और एट्वीट में लिखा गया है कि पीएसपी का अगामी यूपी विधानसवा आम चुनाव में प्रयास होगा कि किसी भी बावली और माफिया आधी को पार्टी से चुनाव ना लड़वाया जाए इसके मदे निजर ही आजमगड मंदल की मौविधान सबा सीट से अब मुखतार अंसारी नहीं बलकि यूपी के बीएसपी स्टेट अध्यक्ष भी मराजभर के नाम को फाइनल कर दिया गय है और इसके फलसरों पार्टी परभारियों से अपील की गई है कि वे पार्टी उमिद्वारों का चैन करते समय इस बात का खास ध्यान रखे टाकि सरकार बनने पर ऐसे तत्वों के विरुद सक्त का रिवाई करने में कोई भी डिक्कत ना हो ये मायवती का ट्वेट आपने देख लिया है